महुत हैसील में कोरोना वारस ने अपने पैर जम कर पसार लिये हैं पहले जहां शेहरी शेत्र में संक्रमित लोग मिल रहे थे वहीं अब वारस ने ग्रामीन शेत्रों में भी अपने घुस्पैट कर दी है आज भी 13 मरीज मिले हैं जिसमें से 12 मरीज ग्रामिन शेतरों से हैं इन 12 मरीजों में से 10 मरीज तो केवल ग्राम हर 16 से ही मिले है महु की ग्राम हर 16 से आज 10 संख्रमित मरीज मिलने से पूरे ग्राम में हरकम मचा दिया वहीं एक साथ इतने अधिक मरीज मिलने पर स्वास्थ विभा की टीम के साथ ही प्रशासनिक अधिकारे भी ग्राम हर सोला पहुचे और यहां पर लोगों के सामपल लिये गए लेकिन इनके पूर्व लोगों ने स्वास्थ विभा के टीम को अपने सैंपल देने से रोकने के लिए घरों के दर्वाजे ही नहीं खोले लेकिन महूँ SDM अबिलाश मिश्रा के प्रयासों के बाद लोगों ने अपने घरों के दर्वाजे खोले और सैंपल दिये वहीं जो दस मरीज मिले हैं उन्हें भी इंदौर के रेड जोन अस्पिताल पहुचा दिया गया है हाला कि संक्रमित मरीजों के संख्या 275 हो चुकी है कोरणा संक्रमन के ग्रामीन शेतरों में पहुचने से प्रशासनिक अधिकारियों की चिंताय और अत्य अधिक बढ़ती जा रही है महुस जितेंद्र वर्मा की रिपोर्ट टेस्टिंग हो रही है अच्छे स्तरज पे हो रही है कई माध्यमों से हो रही है इसलिए जब सेंप्लिंग की टेस्टिंग ज्यादा हो रही है तो बोड़ा केस निकल के आना सभाविक है यह जो केस निकले हैं यह भी हम लोग के जानकार में थे और यह इनकी कॉंटाक टेसिंग कुछ वर्श पूर कुछ दिन पूर यहाँ पे एक बालक पॉस्टिव निकला था उसी पे कॉंटाक टेसिंग में इन सब का सेंपल लिया गया था और उसी के तहते पॉस्टिव जो साफदानी बरत्नी चाहिए थी जो आपका कंटेंवेंट शेतर बनाया गया था इसमें जो प्रोटोकॉल का पालन करना था ऐसे हमें पास आया है पता चला है और हमाई पास एवीडेंस भी है कि नहीं पॉलो किया गया लोगों को दौरा तो इसलिए अब यह गाउं में खोड़ा सामें अलर्ट रहना पड़ेगा इसके लिए गाउं में लॉगडाउन करना पड़ेगा इसलिए पूरे गाउं को संपून को लॉगडाउन करना अनिवार हो गया है तो एक अत्यस तारीक तक इसको लॉगडाउन करेंगा अब लिए टोटल संजय किसमें हो चुछ